सो हे गाइस, स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मैंने किस प्रकार से फिन निफ्टी के अंदर अपनी ट्रेड बनाई। और सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि पिछले वीडियो में मुझे कमेंट आया था कि आप अपना प्रॉफिट नहीं दिखाते, आप अपना लॉस नहीं दिखाते हैं। तो मेरा बेसिकली ये रहता है कि मैं प्रॉफिट और लॉस आपको बताता नहीं हूँ, लेकिन मैं थंबनेल पर लिख देता हूँ कि कितना प्रॉफिट हुआ कितना नहीं हुआ। लेकिन आज उस भाई ने कमेंट किया था कि अगली वीडियो में दिखाना है, तो इस वीडियो में मैं आपको अपना प्रॉफिट दिखा रहा हूँ। अभी आप प्रॉफिट देख सकते हो, पंद्रह सौ उनचालीस रुपये का प्रॉफिट हुआ है। हालांकि यहाँ पर मेरा जो है शुरुआत में नौ सौ रुपये का लॉस हो गया था, और लॉस मेरे कारण नहीं हुआ था, लॉस ब्रोकर के कारण हुआ था, क्योंकि मैं एंट्री कहीं और पे बनाना चाह रहा था और जैसे ही वो टार ऑर्डर वहाँ पर सेट करता हूँ तो तुरंत ही वो ऑर्डर लग जाता है, वहाँ पर एग्जीक्यूट हो जाता है। तो दो बार मेरे साथ ऐसा हुआ और दोनों में मेरा जो है टोटल मिला के नौ सौ रुपये का लॉस हो गया था। तो फिर मैंने काफ़ी देर तक वेट किया, क्योंकि वो दो एंट्री थी ना, वो हालांकि मेरी एंट्री होती नहीं, वो ब्रोकर ने ऑटोमेटिक ही एंट्री करवा दी थी, तो उस कारण मेरा वो नौ सौ रुपये का लॉस हो गया था। उसके बाद मैंने वेट किया, लगभग ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे मुझे वहाँ पर एक अच्छा ट्रेड मिला जिसमें मेरा लॉस भी कवर हो गया और पंद्रह सौ उनचालीस रुपये का अपना प्रॉफिट भी हो गया। कुल मिला के मैंने यहाँ पर चार ट्रेड लिए, दोनों में मेरा जो है वो लॉस हो गया था। स्टॉप लॉस को मैंने हिट नहीं करने दिया, क्योंकि फिर एंट्री अपने हिसाब से नहीं मिल रही तो फिर वहाँ पर स्टॉप लॉस जाने का कोई मतलब भी नहीं रहता। स्टॉप लॉस तक बीस परसेंट वैसे मेरा स्टॉप लॉस होता है, तो मैं वहाँ तक स्टॉप लॉस तक नहीं गया। स्टॉप लॉस से पहले ही मैंने जो उसको कट कर दिया, क्योंकि आ, मुझे नहीं लगता था कि मुझे वापस जो है टारगेट मिला आ, अपना जो है वो मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा, क्योंकि मार्केट जो है वो डे डे हाई का जो है वो क्रॉस भी नहीं कर रहा था, उससे पहले मार्केट जो है रिवर्स हो गया था, मतलब पुट साइड में पुट साइड में जो डे हाई था उसको क्रॉस नहीं कर रहा था। तो मैंने फिर जो है वापस अपनी कल्टी मार दी, वहाँ से मैंने सारे ट्रेड को कट कर दिया। ट्रेड कट करने के बाद मैंने थोड़ा सा वेट किया, क्योंकि आज मार्केट आपने देखा होगा कि किस प्रकार से बिहेव कर रहा था। मार्केट जा तो नीचे रहा था, लेकिन बहुत धीरे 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 करके मार्केट जो है वो नीचे जा रहा था। तो इस कारण जो है मैं वहाँ पर नहीं प्रॉफिट बना पाया, थोड़ा सा वेट किया। अब मैं आपको बताता हूँ कि मुझे वहाँ पर कैसे लॉस देखने को मिला। तो अभी आप देख सकते हो, आप तीसरे बॉक्स में देख रहे होंगे, ये फिन निफ्टी का जो आपको दिख रहा होगा तेईस सात सौ पुट में, यहाँ पर मैं जो है वो एक सौ पाँच पर मैं अपना जो है ऑर्डर वहाँ पर लगा देता हूँ। तो ऑर्डर मैंने लगा दिया और ऑर्डर लगाते तुरंत एग्जीक्यूट हो गया। अब वहाँ पर मार्केट एक सौ पाँच तक गया भी नहीं, उससे पहले एग्जीक्यूट हो गया, तो फिर उसमें मैं क्या कर सकता हूँ। अभी आप मार्केट देख रहे हो एक सौ एक पर गया तो एक सौ दो तक गया था, लेकिन एक सौ पाँच तक गया नहीं, क्योंकि मुझे एक सौ पाँच पर एंट्री लेनी थी, तो एक सौ पाँच पे गया नहीं मार्केट, उससे पहले ही मुझे जो है एंट्री दे दी। अब एंट्री दी तो मुझे थोड़ी देर के लिए रुकना पड़ेगा, क्योंकि एकदम से तो निकल नहीं सकते, क्या पता वहाँ तक चला जाए, आगे भी चला जाए।
तो मैं थोड़ा रुका, मैंने सोचा देखने देते हैं कि मार्केट जो अपना ईएमए तक आता है वापस चलता है या नहीं चलता है। तो मार्केट ईएमए तक आया और उसके बाद ईएमए को ब्रेक कर दिया नीचे की ओर। अब नीचे की ओर पुट में ब्रेक कर दिया तो मैंने कहा अब यहाँ से निकलना ही सही रहेगा। तो मैंने कहा थोड़ा वेट कर लेते हैं, अपना वैसे भी एसएल अभी 20 परसेंट का होता है अमूमन, तो अपना एसएल हिट नहीं होने देंगे। तो वेट किया तो फिर एक ट्रेंड लाइन नीचे और दे रही थी, तो मैंने कहा चलो इसको अगर ब्रेक करेगा तो वहाँ पर निकल जाएंगे। तो ऐसे करके मैं यहाँ पर जो है नीचे जैसे ही वो ब्रेक की तो मैं वहाँ पर वहाँ से फिर से निकल गया। अब फिर से निकल गया तो फिर भाई साहब आप देख रहे हो मार्केट किस प्रकार से बिहेव कर रहा था, मुझे मतलब एंट्री ही नहीं दे रहा था। फिर दूसरी बार आ, मुझे वहाँ पर वापस एंट्री मिली थी। अब वहाँ मैं एंट्री लेना चाह रहा था कम से कम आ, इसमें जैसे पुट साइड में एंट्री लेना चाह रहा था, जो मैंने लगाया था ऑर्डर वहाँ पे मुझे नहीं मिला, उससे पहले मुझे मिल गया। उसके बाद दूसरी बार भी मेरे साथ ऐसा ही हुआ, उसमें भी 400 से 500 रुपये का वहाँ पर मुझे लॉस देना पड़ा और मैं बिना एसएल दिए ही वहाँ से निकल गया। अब मैंने कहा जब तक अपना जो है वो सेटअप नहीं बनता वहाँ पर हम सेटअप पर ही काम करेंगे। हालांकि जो सेटअप बन रहे थे उस हिसाब से मुझे एंट्री नहीं दी गई थी, इस कारण मेरे यहाँ पर लॉस हो गया था। लगभग ग्यारह बजे तक मेरा नौ सौ रुपये का लॉस था। उसके बाद मुझे जो एक शानदार एंट्री देखने को मिली। अब मैं आपको बताता हूँ कि मुझे एंट्री कहाँ पर देखने को मिली। तो अभी फिर से आ चुका हूँ यहाँ पर मैं फिन निफ्टी के अंदर जो अपना तेईस छः सौ पुट में मुझे यहाँ पर एंट्री देखने को मिल रही थी, क्योंकि मार्केट जो है वो काफ़ी ऊपर गया था, वापस मार्केट को नीचे आना था और मुझे प्रीमियम में भी अच्छा खासा सेटअप देखने को मिल रहा था। तो जस्ट मैंने थोड़ा सा यहाँ पर वेट किया। वेट करने के बाद आप देख रहे हो लगभग मैंने यहाँ पर, मैं आपको ऑर्डर हिस्ट्री भी बता दूंगा, लगभग मैंने यहाँ पर थर्टी एट थर्टी एट नहीं थर्टी टू पे लगभग मैंने यहाँ पर बाई किया था इसके अंदर, और अभी थर्टी वन चल रहा है लगभग। और जैसे ये एक आप देख सकते हो एकदम स्पाइक यहाँ पर देखने को मिल गया। अब या तो ये मार्केट मतलब ये आप देख सकते हो यहाँ पर मुझे यहाँ पर स्पाइक देखने को मिल गया था। यहाँ पर बाय सक्सेसफुल हो रहा था क्योंकि मैंने थोड़ा सा ऊपर मतलब एंट्री की थी, जैसे ये दिख रहा है ना आपको नीचे वाला, तो थोड़ा सा ऊपर एंट्री की थी और वहाँ पर जैसे ही चालीस तक गया तो मैं ऑटोमेटिक वहाँ से निकल गया। आप सेल सक्सेसफुल आप देख रहे होंगे। तो यहाँ से मुझे बत्तीस से चालीस तक गया, मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट मुझे देखने को मिल गया था। तो उस प्रकार बा, उसके बाद मैंने जो यहाँ पर ट्रेड नहीं ली। तो बैंकेक्स में अभी आप देख सकते हो कितना एकदम से मूवमेंट दिया, लेकिन बैंकेक्स में हम जो है अपना रिस्क ले नहीं सकते, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी अगेंस्ट चला गया ना तो 40-50 परसेंट का भी सत्यानाश हो जाता है। तो इस कारण जो है वो बैंकेक्स में मैं नहीं लेता हूँ। हालांकि मैं देखता रहता हूँ बैंकेक्स, बैंक निफ्टी, निफ्टी ये सारे देखता रहता हूँ। फिर निफ्टी में अपना जो थोड़ा रहता है, क्योंकि अपना टारगेट भी हिट होता जा, हो जाता है और कभी-कभी अभी मार्केट अगर अगेंस्ट गया तो प्रॉपर जो एसएल भी हिट हो जाता है। तो इस प्रकार से अपना आज लगभग जो है वो पंद्रह से पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट रहा, ज़्यादा प्रॉफिट नहीं ले पाए और मार्केट ने ज़्यादा दिया भी नहीं, क्योंकि आप देख रहे हो चालीस के बाद मार्केट सीधा वापस नीचे आ गया और पूरा मार्केट एकदम से मार्केट ने कल्टी मार दी थी। तो इस कारण जो है वो मार्केट में ज़्यादा देर तक रहना भी सही नहीं रहता है, लेकिन मैं आज मार्केट में ज़्यादा देर तक बैठा रहा क्योंकि दूसरा मेरे पास कोई काम नहीं था। मैं सोचा चलो आज देखते हैं मार्केट में क्या होता है। ट्रेड जितना हो सके उतना कम लेने की कोशिश करते हैं, लेकिन अमूमन ये होता है कि मार्केट में अगर आप ज़्यादा देर तक बैठे रहते हो तो आपको आपके मन में आता रहता है कि अभी यहाँ पर अपना सेटअप बन रहा, सेटअप बन रहा, सेटअप बन रहा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। अमूमन मॉर्निंग में ही अपन को अच्छा सेटअप देखने को मिल जाता है, लेकिन ये चीज़ मैं गलत है ऐसा मुझे नहीं कहना चाहिए कि मॉर्निंग में देखने को मिलता है। कभी-कभी आपको दोपहर में देखने को मिलता है, लेकिन ज़्यादातर केस में होता है ना वो मॉर्निंग में देखने को मिलता है। अब कभी ऐसा आपको मॉर्निंग में देखने को नहीं मिले, आपका दो तीन बार ऐसा लेट हो जाए तो फिर आपकी वो साइकोलॉजी चेंज हो जाती है, तो फिर उसमें आपको दिक्कत आना लग जाती है। तो मैं मॉर्निंग में ही वैसे ट्रेड लेता हूँ। आज मॉर्निंग में ट्रेड मुझे लेने थे लेकिन अलग एंट्री पे लेने थे, मार्केट ने मुझे अलग एंट्री पे ट्रेड दिया, तो इस कारण मुझे वहाँ पर थोड़ा सा ब्रोकर के कारण आज जो एसएल लेना पड़ा। नहीं तो आप देख रहे हो मुझे कितना अच्छा प्रॉफिट हो सकता था, लगभग 25-30% प्रॉफिट आराम से हो जाता। चलिए कोई बात नहीं है, जितना मिला उतना ही रेडी है। मार्केट में हमेशा जो है वो नहीं मिलता है, लेकिन ये होता है कि ब्रोकर अगर आपके साथ कुछ ऐसी गद्दारी कर देता है तो फिर वो हमें उसका लॉस देखने को मिलता है और हम उसमें कुछ कर भी नहीं सकते हैं, ठीक है ना, कुछ कर भी नहीं सकते क्योंकि अब कौन माथापच्ची करे, आ, आ, आगे के लिए जाया करे, तो उतना मुझे यहाँ पर मैं चीज़ को देखता नहीं हूँ। और निफ्टी में निफ्टी अलग चल रहा था, बैंक निफ्टी अलग चल रहा था, फिन निफ्टी अलग चल रहा था, तो सारे के सारे जो हैं आज अलग चल रहे थे। मैं अपने फिन, फिन निफ्टी के हिसाब से जो सेटअप बन रहा था उसमें अपना ट्रेड कर रहा था। तो इस प्रकार से अपना आज का पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट रहा है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।